Subscribe TAG TV YouTube channel and press the notification button.
Brain bust में आपका फिर स्वागत करते हैं। इंसान की ज़िंदगी में और इंसान की हिस्ट्री में अगर हम देखें तो कई ऐसी चीज़ें होती हैं जो इंसान की लाइफ को टोटल बदल देती हैं। हमने फर्स्ट वर्ल्ड वार देखी, सेकंड वर्ल्ड वार देखी, उससे पहले हर कंट्रियों ने अपने अपने हिस्टोरिकल फैक्ट्स में देखा कि कैसे दुनिया बदल जाती है। वही जर्मन जिसने फर्स्ट वर्ल्ड वार में हाँ जी यूरोप के साथ लड़ाई की, उसी जर्मनी ने सिर्फ तो सिर्फ 20 साल के बाद फिर सारी दुनिया के साथ लड़ाई लड़ी। उसके बाद अब क्या हुआ कि जापान जो कि सेकंड वर्ल्ड वॉर में जर्मनी का हिस्सेदार बना लड़ाई में, उसके ऊपर जर्मनी के ऊपर कितनी पाबंदियां लग गई। ऐसे ही हिस्टोरिकल फैक्ट्स अगर हम देखते हैं, बीमारियों में अगर हम देख लें, कहते हैं कि हर सौ साल के बाद कोई ना कोई पेंडेमिक आता है। हमें एटीन ट्वेंटी नाइनटीन एटीन का पता है कि उसमें हंड्रेड मिलियन के करीब लोग जो हैं वो स्पेनिश फ्लू में मारे गए। उसके बाद कई और छोटे छोटे जो हैं वो इंसान के ऊपर बीमारियां हमला करती रहीं, जिसमें एच वाई एन वाई और बड़े जो हैं वो आए। लेकिन कई बार इंसान जो है वो इंसान को मारने के लिए जहाँ पर वर्ल्ड वार करता है, वहाँ पर एक अपने सिर्फ पर्टिकुलर मकसद के लिए, और वो भी इतना गलत मकसद क्योंकि उनको सिखाया ये जाता है कि आपने ज़िंदगी में जितने भी काफिर हैं उन सबको मारना है। तो काफिर का क्या मतलब हुआ? काफिर का यही मतलब हुआ कि जो मुस्लिम रिलीजन में नहीं बिलीव करता वो आ, वो काफिर है और उसको इस दुनिया में रहने का कोई हक नहीं। सात बिलियन लोग हैं दुनिया में इस वक्त, और उसमें से 1.8 बिलियन मुस्लिम्स हैं, और जो क्रिश्चियंस हैं वो 2.75 के करीब हैं, और बाकी अदर रिलीजन्स हैं। सितंबर 11 2001 ने दुनिया को टोटल बदल के रख दिया। मैं खुद अपनी अगर लाइफ को देखूं तो मेरी लाइफ भी जो है वो 2001 के बाद बदल गई। मैं मॉर्निंग में जब उठता हूँ तो सिर्फ न्यूज़पेपर पढ़ता था, कभी टीवी ऑन नहीं करता था।
लेकिन जब मेरे एक दोस्त ने फ़ोन किया नौ बजे से पाँच दस मिनट पहले कि आपने टीवी ऑन किया हुआ है, मैंने कहा नहीं। जब मैंने टीवी ऑन किया तो जब मैंने वो शॉकिंग फ़र्स्ट एरोप्लेन तो मैंने नहीं देखा बिल्डिंग में गिरते हुए, लेकिन सेकंड एरोप्लेन जो 18 मिनट के बाद, फ़र्स्ट आठ बज के पैंतालीस मिनट के बाद अंदर बिल्डिंग गया और दूसरा 18 मिनट के बाद। तब मैंने रियलाइज़ किया कि रातों रात में दुनिया बदल सकती है और तब से मैं टीवी ज़रूर ऑन कर लेता हूँ, लेकिन उसको मैं म्यूट कर देता हूँ क्योंकि मुझे अखबार पढ़ने का शौक़ होता है। तो मेरी लाइफ बदल गई, दुनिया की लाइफ बदल गई। आज मैं बहुत ज़्यादा नहीं बोलूँगा, आज वैसे भी ताहिर साहब जो हैं उनके आज जो व्यूज़ है इसके ऊपर ज़रूरी हैं कि memory of 9/11 terrorist attack, इसके पीछे जो भी कहा जाता है, खालिद शेख मोहम्मद का नाम आता है, हाँ जी, ओसामा बिन लेडन का नाम आता है, और एक्सट्रीम जो है मुस्लिम रिलीजन में उनका नाम आता है। लेकिन ये क्या ख़त्म हो गया? क्या आने वाले टाइम के ऊपर ऐसा नहीं होगा? क्या हम ये समझें कि बस एक बार 9/11 टेररिज्म हो गया और उसके बाद फिर हिंदुस्तान में हमने देखा 26/11 बॉम्बे के ऊपर सैकड़ों आदमी मारे गए, तो इस किस्म के अटैक्स क्या बंद हो जाएंगे? मुझे तो नहीं लगता। और मैं ताहिर साहब से भी पूछूंगा कि आने वाले टाइम के ऊपर हम देखते क्या हैं, ये जो एक्सट्रीमिज़म है वर्ल्ड में, चाहे किसी भी रिलीजन में हो, लेकिन इस वक्त जो दुनिया को नज़र आ रहा था वो यही नज़र आ रहा है कि मुस्लिम रिलीजन में जो एक्सट्रीमिज़म है वो बढ़ रहा है, कम नहीं हो रहा। क्या वजह है हैं जी कि मुस्लिम रिलीजन में एक्सट्रीमिज़म बढ़ रहा है? क्या जो मुस्लिम कम्युनिटी के लीडर्स हैं, हैं जी, उनका जो रिलीजियस लीडर्स हैं उनके ऊपर कंट्रोल नहीं है? क्या वो उनको गाइड, उनको नहीं ऐसे कानून बना सकते कि आप इस किस्म के काम नहीं कर सकते? लेकिन ऐसा होता नज़र नहीं आता। हमने देखा कि पाकिस्तान में तो टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन को बाकायदा बड़े प्यार से रखा जाता है और उनको कहा जाता है कि बनाइए टेररिस्ट जितने आप बना सकते हो, भेजिए हिंदुस्तान में, भेजिए दुनिया के और कोने में। लेकिन आज के दिन में ज़्यादा ना बोलते हुए एक एक पॉइंट हम डिस्कस करेंगे। ताहिर साहब को सबसे पहले तो मैं 9/11 के 3000 के करीब जो उस दिन जाने गई हैं जी, उन सबको बहुत श्रद्धांजलि देना चाहता हूँ, क्योंकि वो अनजान लोग थे। अगर आपकी लड़ाई गवर्नमेंट के साथ है, आपकी लड़ाई गवर्नमेंट के साथ है, तो आप एक अनजान आदमी की जान कैसे ले सकते हैं? ये मुझे आज तक नहीं समझ आया। पर एनीवे, एक्सट्रीमिज़म जो है वो कभी ये नहीं देखता कि भाई मैं आम आदमी की जान ले रहा हूँ, क्योंकि वो लेते ही आम आदमी की जान है।
ताहिर साहब, बहुत ही आ, मैं समझता हूँ कि सोबर डे है और बहुत दुख वाला दिन भी है। हाँ जी, और उम्मीद भी करते हैं कि लाइफ में ऐसा नहीं होगा, लेकिन मुझे पता है कि ये ये सोच जो है ये कि आगे नहीं होगा, ये गलत है।
डॉक्टर साहब देखिए, बात ये है कि आपने बातचीत शुरू की First World War, Second World War का आपने उसमें जिक्र किया। बहुत बड़ी वो घटनाएं थी, हाँ। बहुत बड़े ट्रेजिक पार्ट्स थे और आपस में ज़्यादातर लोग यूरोपियन नेशन, यूरोपियन नेशन से मरे, millions and millions got slaughtered. फिर आप सेकंड वर्ल्ड वॉर के साथ जुड़ा हुआ एक और वो हॉलोकॉस्ट का सीन याद करें, बहुत बड़े बड़े वाक़यात थे। आज चूँकि हम 9/11 पे प्रिसाइजली बात करेंगे तो 9/11 डॉक्टर साहब जो है बुनियादी तौर पर इसके सिरे जुड़े हुए नहीं हैं वो इस्लामिक एक्सट्रीमिज़म के साथ ही सिर्फ, वो तो है ही है, इसके सिरे वेस्ट की अपनी स्टूपिड पॉलिसीज़ की वजह के साथ भी जुड़े हुए हैं। यही वेस्ट था जिसने इन ग्रोहों को सपोर्ट किया, इन ग्रोहों को खड़ा किया, इन ग्रोहों को ये मुकाम दिया कि यही यही जो ग्रोह थे वेस्ट के ख़िलाफ़ अपनी बैक टर्न कर लें, ठीक है, और वेस्ट के ख़िलाफ़ ही हथियार उठा लें।
ये ये आपका मतलब ये है कि अफ़गानिस्तान के टाइम के ऊपर जो अमेरिका ने इनको बाकायदा 10 साल 15 साल पनाह दी, हाँ जी, 90 से लेके 2000,
जी। सिर्फ वही डॉक्टर डॉक्टर साहब नहीं है, यही नहीं है, वर्ल्ड वाइड जो एक्सट्रीमिज़्म फैलाने वाले ग्रुप थे अमेरिका में, जो बड़े बड़े खौफनाक एक्सट्रीमिस्ट इस्लामिक सेंटर बने, कुछ तो रूटीन की मॉस्क होती हैं, उनसे हमें कोई मसला नहीं होता, जो बड़े बड़े सेंटर बने, ठीक, वो बनते चले गए। अमेरिका में भी उनको कहा गया कि अच्छा चलिए ये आप कोऑर्डिनेट करें उसामा बिन लादेन से, आप कोऑर्डिनेट करें उनसे, खुद भी कोऑर्डिनेट डायरेक्ट भी करते थे, लेकिन कई चैनल्स उन्होंने खोल दिए थे, बेतहाशा चैनल्स उन्होंने खोले हुए थे। ये सोवियत जो थे इन्वेजन अफगानिस्तान में, हाँ। उसके ख़िलाफ़ ये काम शुरू किया अमेरिकन ने। जब रोनाल्ड रेगन ने पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बॉर्डर पर खड़े होकर कहा कि जहाद बहुत उम्दा बात है, वही जहाद गले पड़ा ना। अब उसमें देखिए तीन हज़ार जो अमेरिका में हुई, मैं तीन हज़ार बहुत बड़ा नंबर है, बहुत बड़ी ट्रेजिडी है, मगर डॉक्टर साहब उससे बड़ी ट्रेजिडी ये है कि शेक हो गया पूरे का पूरा वर्ल्ड, शेक हो गया, वो उससे भी बड़ी ट्रेजिडी है। उसके नतीजा में पाकिस्तान का आज भी कहना है कि हमारे भी सत्तर हज़ार लोग मारे गए, अस्सी हज़ार से ज़्यादा अफगानिस्तान में लोग मारे गए, ये ऑफिशियल फिर नंबर्स हैं। सीरिया में, मिडल ईस्ट में आप देख लीजिए, लाखों के करीब टच करने वाले नंबर्स हैं, बल्कि क्रॉस हो चुके हुए हैं।
तो ये जो एक मैस है, ये सिर्फ इस्लामिक एक्सट्रीमिज्म का मैस नहीं है, वो तो है ही है इसमें शामिल। ये खुद अपनी वेस्ट की न समझी की जो पॉलिसियाँ होती हैं, ये उसका बहुत बड़ा उसमें हाथ है। ये उन एटॉम ये वो एटॉमिक बम्स हैं, उनको ये टच करते हैं, ये जो इस्लामिक एक्सट्रीमिस्ट हैं उनको ये टच करते हैं अपने फ़ायदे के लिए, फिर आंखें बंद करते हैं। ठीक है, आपने अभी बात की ये जो आ, सारा जो टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस हैं, ये पाकिस्तान में बहुत सारी बैठी हुई हैं। वो जो टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है उनसे आज तक अमेरिका ने मुकम्मल तौर पर नहीं तो पार्शली आंखें बंद की हुई हैं। क्या अमेरिका को पता नहीं है कि हाफिज़ सईद कहाँ है? क्या अमेरिका को पता नहीं है कि दाऊद इब्राहिम कहाँ है? क्या अमेरिका को पता नहीं है कि क्या करता है? जब उनके ऊपर बाउंटीज रखी हुई हैं कि बाउंटीज क्यों रखी है, को ढूंढ के दे भाई, वो नजर नहीं आ रहा तुम लोगों को। ठीक है, वो पाकिस्तान के टेलीविजन पर तक, तकरीरें कर रहे होते हैं पब्लिक में, तो ढूंढना कहाँ से आपने?
नहीं नहीं, पब्लिक पब्लिक मीटिंगें एड्रेस करते हैं, पब्लिक मीटिंगों का एड्रेस करते हैं।
कोई वो वो कोई तोरा बोरा के केव में गए हुए? ठीक है
ताहिर साहब, एक एक बात मुझे बड़े आप जितनी जिस ढंग से आप बात कर रहे हैं ना, मेरा ख्याल है कि हमारे जो दर्शक हैं शायद उन्होंने कभी ऐसा सोचा ही नहीं है जिस ढंग से आप बात कर रहे हैं।
जी।
कहते हैं कि 9/11 का इंसिडेंट नहीं हो सकता था, ये नलायकी है अमेरिकन एजेंसियों की, उनको पता था कि ये अटैक होने हैं, हाँ जी, और वो जानते थे कि ये सेल यहाँ पर बने हुए हैं। आप इसके बारे में कुछ?
देखिए डॉक्टर साहब, दुनिया की जो बहुत सारी इंटेलिजेंस एजेंसी हैं अमेरिकन समेत, उनके जो बड़े बड़े लोग होते हैं ना, अमेरिका में तो ख़ास तौर पर एक आदमी आता है, हेड बनता है, कुछ डिप्टी डायरेक्टर बनते हैं डिफरेंट महकमों के, और वो पॉलिटिकली उनको फारिग कर दिया जाता है छः छः महीनों बाद। ये मामला तब भी हो रहा था, ये इंसिडेंट हुआ, ये अमेरिका में लंबे अरसे से हो रहा है। ईगो इतनी है अफसरों की आपस में, और उनके साथ जो पॉलिटिकल लीडरशिप होती है उनकी आपस में इतनी क्लैशेस होते हैं कि जो पसंद का बंदा आया आया, ना आया ना आया। मुझे एक दफ़ा एक इंटेलिजेंस कम्युनिटी के एक आदमी ने, जर्नलिस्टों का जर्नलिस्टों का वास्ता रहता है इंटेलिजेंस कम्युनिटी से, मुझे एक दफ़ा उनसे कहा कि भाई ये जो आपने सवाल किया कि ये क्यों नहीं बताया, मैंने कहा तुम्हें एक बात पता होती है, तुम दूसरे इदारे को बताते हो, नंबर एक तुम खुद क्रेडिट लेने की कोशिश करते हो, ये तो ह्यूमन नेचर है कि मैं जब कभी मौका आएगा प्रेसिडेंट ट्रंप के सामने मैं कहूँगा जी ये मैंने डिस्कवर किया था, हाँ।
राइट
ये मैंने मैंने कहा दूसरा चले ट्रंप साहब या जो भी president of the United State है वो तो बड़ी बात है, इवन तुम अपने से इमीडिएट बड़े बॉस के सामने क्रेडिट लेने की खातर तुम उस बात को तब तक रोकी रखते हो जब तक तुम्हारी मुलाकात नहीं होती।
तो डॉक्टर साहब फिर उसने मुझे कहा, फिर एक जर्नलिस्ट वहाँ बहुत सीनियर बैठे हुए थे, मैं नाम नहीं उनका लूँगा, तो कहने लगे कि फिर ताहिर आफ्टर ऑल इतनी बड़ी गलतियाँ करने के बाद, ब्लंडर करने के बाद ये कंट्रीज़ कैसे चलते रहते हैं? मैंने कहा इनके सिस्टम इतने बड़े हैं, इनके सिस्टम इतने बड़े हैं कि चलते रहते हैं। फिर वहाँ पे एक, मैं अब नाम नहीं लूँगा, एक कैनेडियन थे, बड़े आदमी बैठे हुए थे, उन्होंने कहा कि कनाडा के बारे में तुम कहते रहते हो कि यहाँ पे एक्सट्रीमिज्म है, टेररिज्म अंदर ही अंदर परवान चढ़ती रहती है, तो आफ्टर ऑल हम तो सेफ हैं, कोई इतने बड़े वाकयात नहीं हुए।
जब आपने सॉरी जब आपने कनाडा की बात की ना तो आपको पता आज ही बहुत सीरियस रिपोर्ट आई है कि हिंदुस्तान में खालिस्तान का नाम और निशान नहीं है, लेकिन कनाडा में ये बहुत ज़्यादा पनप रहा है और कनाडा को आने वाले टाइम के ऊपर खतरा हो सकता है।
जी। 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 जी।
आज रिपोर्ट आई है।
जी, वो वो रिपोर्ट डॉक्टर साहब मैंने भी देखी है। हाँ। देखिए बात यह है कि अब आपने जिक्र किया आ, आ, ये खालिस्तानी एक्सट्रीमिस्ट का, अब ये नाम नहीं आप कनाडा की जो नेशनल सिक्योरिटी रिपोर्ट में ले सकते, वो तो लेजिटिमाइज कर दिया ना। तो जब यहाँ पर जब कनाडा की नेशनल सिक्योरिटी के इदारे उस प्रॉब्लम को फील करते हैं, उनके पास एविडेंसेस मौजूद हैं, एयर इंडिया की बॉम्बिंग से बड़ा एविडेंस क्या होगा डॉक्टर साहब?
राइट।
9/11 से पहले दुनिया की सबसे बड़ी जो एयरलाइन की टेररिज्म है वो एयर इंडिया बॉम्बिंग है।
राइट।
और एयर इंडिया बॉम्बर बॉम्बिंग जो है परमार एंड कंपनी के साथ जिस तरह जुड़ी हुई है, कोई सीक्रेट है? इसके बावजूद अगर कनाडा की नेशनल सिक्योरिटी एजेंसीज में इतनी हिम्मत आती है कि वो ये नाम लेते हैं, they call spade a spade, तो आपकी पॉलिटिकल लीडरशिप कहती है कि नहीं आप निकालें इस इन नामों को, ठीक है।
बाहर।
तो फिर मैं जब वेस्ट पे अपना गुस्सा दिखा रहा हूं तो जस्टिफाई है ना डॉक्टर साहब?
नहीं नहीं, देखिए उनकी जो गलतियां हैं वो तो सामने है ना।
तो फिर यही अकोमोडेट कर रहे हैं ना एक्सट्रीमिस्ट एलिमेंट्स को, चाहे कनाडा हो, चाहे अमेरिका हो, चाहे यूरोप हो। तो जब ये अकोमोडेट करते हैं, देखिए ना, जब जो एयर इंडिया की टेररिस्ट एक्टिविटी थी उससे सबसे ज्यादा इफेक्ट कंट्री कौन होता है ना? कनाडा होता है ना, इंडिया तो नहीं होता ना। इंडिया तो दूसरे नंबर पर है। फिर भी जब 84 में सबसे बड़ी दुनिया की टेररिज्म 9/11 से बहुत पहले होती है और कनाडा सबसे बड़ा इफेक्टिव कंट्री है, तो तब भी बात समझ ना आई, तो फिर शर्म की बात है ना।
नहीं मतलब देखिए ये बातें तो ठीक है, लेकिन क्या अल्टीमेटली ये जो वेस्ट वर्ल्ड है इस वक्त, उनकी मैं मुझे तो लगता है कि इनकी आंखें आज भी नहीं खुली हैं, आज भी सोए हुए हैं।
जी।
They don't realise कि what is happening in Europe, they don't realize what is happening in their own country, किस तरीके से सेल मर रहे हैं। हाँ जी, आप इंग्लैंड की हिस्ट्री देख लीजिए, आप आ, अपने हॉलैंड की हिस्ट्री देख लीजिए, स्वीडन की हिस्ट्री देख लीजिए, फ्रांस की हिस्ट्री देख लीजिए, जर्मनी में आने वाले टाइम पर क्या होगा। ये जो ये जो पर्टिकुलर ग्रुप्स हैं, जब वहाँ पर कुछ चले जाते हैं तो वो फिर एक जगह नहीं रुकते, वो सबको कोशिश करते हैं इसके साथ मिलाने की। तो फिर
डॉक्टर साहब बात यह है कि आपने कहा कि वेस्ट को समझ नहीं आ रही कि इतना कुछ हो रहा है। वेस्ट के वो कंट्रीज़ ऑलमोस्ट ऑल कंट्रीज़ ना सवाए वो चेक रिपब्लिक इस तरह के जो बड़े इन मामलात को समझते हैं उसके अलावा चंद फ्यू कंट्रीज़ हैं उनके अलावा हर जगह हो रहा है और हर जगह समझ नहीं आती। और आ, मसला ये कि वेस्ट की जो लेफ़्ट की बहुत बड़ी पॉपुलेशन हो चुकी है डॉक्टर साहब। वो लेफ़्ट आइडिया से जुड़े हुए 50 परसेंट से ज़्यादा लोग हो चुके हुए हैं।
खास करके यूरोप में।
सर अमेरिका में भी अमेरिका में ये जो इलेक्शन हो रहा है मिसाल के तो अमेरिका जैसे मुल्क में जहाँ पे राइट का बड़ा होल्ड है अगर राइट कहीं कहीं पर सच्चे मानों में एग्जिस्ट करता है वेस्टर्न वर्ल्ड में तो अमेरिका है। इसके बावजूद लेफ़्ट के जो लोग हैं वो राइट के लोगों से ज़्यादा नंबर क्रॉस कर चुके हुए हैं। जो कि डॉक्टर साहब अब ये अक्ल जो है ना सारी वो पूरी की पूरी लॉस्ट हो चुकी है माइंड लॉस्ट मुझे ये राइट लेफ़्ट का मसला नहीं है। मसला आपकी कंट्रीज़ की सिक्योरिटी का है। हम चाहते हैं अमेरिका हो कनाडा हो यूरोप हो पूरी दुनिया से आके जो बसने वाले लोग हैं वो अमन से रहें। जैसा कि नाइन इलेवन का वाक़या होता है कोई वैगन लेके चढ़ दौड़ता है चाहे वो डैनफोर्थ हो यहाँ टोरंटो में चाहे यूरोप का ब्रिज हो वाक़या तो एक होता है। उससे जो सबसे ज़्यादा जो है वो बेचारी मुस्लिम कम्युनिटी ही इफ़ेक्ट होती है ना। वो रेडार पे आते हैं। पॉलिटिशियंस कहते रहते हैं पुलिस कहती रहती है नहीं नहीं कम्युनिटी का कोई कसूर नहीं है वो वाकई नहीं होता। लेकिन आम जो जनता है उनके जहन में बात बैठ जाती है। आम जनता के लेफ़्ट के लोग भी कहते हैं ये प्यारे लोग हैं हम इकट्ठे भी बैठेंगे चाय पिएंगे कोई नहीं है और वो ठीक करते हैं। मैं ये नहीं कहता वो गलत करते हैं। लेकिन फिर वो जो एंटी उनके लोग एक्सट्रीमिस्ट होते हैं जिनको राइट विंग के कहा जाता है वो उनमें जो एक्सट्रीमिस्ट होते हैं वो भी फिर कुछ ना कुछ करने की कोशिश करते हैं। जवाबन ये जो फिर इस्लामिस्ट ख़तरनाक लोग हैं ये कुछ ज़्यादा करते हैं चूँकि इनके पास ट्रेनिंग ज़्यादा है इस काम की विल भी ज़्यादा है तो मुआशरे बिगड़ रहे हैं। मुआशरे फिर क्या होगा कि राइट विंग की पार्टियाँ आहिस्ता आहिस्ता सामने आएँगी।
आ ही रही हैं हम देख रहे हैं कई कंट्रीज़ में हमने देखा है कि राइट कि अल्टी अल्टीमेटली क्योंकि उनको ये डर हो जाता है कि हमारी अपनी कल्चर और हमारे अपने ही लोग ख़त्म हो जाएंगे।
वो नेचुरल है डॉक्टर साहब। एब्सोल्युटली
और देखिए ख़त्म तो अल्टीमेटली हो ही रहे हैं वो। आ, लेकिन अगर आज हम पोलैंड यूगोस्लाविया ना पोलैंड चेकोस्लोवाकिया इन दो चार कंट्रियों को छोड़ के यूरोप में अगर देखें तो यूरोपियन यूनियन ये कह रही है कि हम आपके ऊपर पाबंदियाँ लगा देंगे अगर आपने ये काम ना किया आपने अपनी जो है पॉलिसी ना चेंज की। तो वो ये उनको कह रहे हैं कि भाई जैसे हम फ्यूचर में इनके ग़ुलाम बनने वाले हैं वैसे आप भी बनो।
डॉक्टर साहब बात यह है कि मैं यहाँ पे एक और नुक्ता वापस लाऊँगा जो आपने बात छेड़ी थी कि क्या मुस्लिम लीडरशिप क्यों नहीं रोकती?
मेरा जो डॉक्टर साहब एनालिसिस है, जो नाइन इलेवन का वाक़या हुआ, वो एक टिपिंग पॉइंट था, एक बहुत बड़े, जिसे कहते हैं ना हिस्ट्री के टर्निंग पॉइंट के तौर पर कि भाई अब ये एक्सट्रीमिज़म बहुत हाईएस्ट लेवल पे जाएगी। आप आप उसके बाद देखिए नाइन इलेवन के बाद कितने बड़े बड़े खौफनाक वाक़यात होते हैं। लाख से ज़्यादा सीरिया में सिविल वॉर में लोग मारे जाते हैं, वो सब उससे जुड़े हुए हैं।
या या।
वही वही तालिबान, फिर वही ग्रो करके अलकायदा और फिर वही से आइसिस निकली और वहाँ पे आप इराक देख लीजिए।
हाँ हाँ।
अच्छा वेस्ट ने भी गलत तरीके से वहाँ पे काम किया और उनकी तो आपस में वो पॉलिटिकल रिफ्ट होती है ग्रुप्स की, शिया सुन्नी फसाद भी हैं और ज़्यादा पावर का ये बड़ा खेल है। आप ये देखिए, फिर कई इंसिडेंसेस हुए भारत में, वो ट्वेंटी सिक्स अलेवन का जो जो वाक़या जो आपने कोर्ट में किया, वो भी उसके साथ जुड़ा हुआ है।
हाँ हाँ वो, वो
बदकिस्मती से जो टेररिज्म की जो एक एपी सेंटर बना वो अफ़गानिस्तान पाकिस्तान बना। नाइन इलेवन के जो बड़े बड़े लोग थे उन सब की ट्रेनिंग अफ़गानिस्तान में होती है। तो अफ़गानिस्तान में भी क्या वो पाकिस्तान के रोग एलिमेंट, जनरल मुशर्रफ ने खुद मांगा, माना ये कि हमारे भी रोग एलिमेंट्स हो सकते हैं इन्वॉल्व उनको ट्रेन करने में। खालिद शेख तो पाकिस्तानी था, ठीक है, वो अरब दुनिया में ट्रेंड हुआ, अमेरिका में ट्रेंड हुआ, अफ़गानिस्तान में ट्रेंड हुआ, तो वो उनका हेड था।
राइट।
बाकी जो थे जो टेररिस्ट थे वो ज़्यादातर सऊदी अरब के थे, लेकिन वो सऊदी अरब में उनकी ट्रेनिंग तो नहीं होती उस ज़माने में। ठीक है, सऊदी अरब एक्सट्रीमिस्टों को पैसे दे रहा था, मगर सऊदी अरब क्या दे रहा था? वो अमेरिका भी तो दे रहा था ना, और अमेरिका के कहने पर ही सऊदी अरब दे रहा था। सऊदी अरब को तो इन एक्सट्रीमिस्ट गिरोहों से ज़्यादा ख़तरा होता है, चूँकि ये सबसे पहले कब्ज़ा सऊदी अरब पर करना चाहते हैं ताकि इनकी खिलाफत जमे।
हाँ मतलब असली जो जहाँ पर है।
ठीक है ना, जब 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 कभी ऐसा हुआ कि एक्सट्रीमिस्ट गिरोहों ने सऊदी अरब पे कब्जा कर लिया, अभी ये जब आइसिस ने अपनी स्टेट बना ली थी इराक और सीरिया के बॉर्डर पर, एक कंट्री बना लिया था, तो सबसे ज़्यादा सऊदी अरब ने फंडिंग फंडिंग की, इनको भाई मारो, क्योंकि उनका भी टारगेट सऊदी अरब था।
बॉर्डर पर राइट
तो डॉक्टर साहब ये सारी पावर की गेम थी ना, तो इसलिए ये पावर की गेम में जो या, अब जो यहाँ पे अमेरिका कनाडा में हमारी एक तो है इस्लामिक मुस्लिम ऑर्गेनाइजेशन जो रेगुलर होती है, उनसे मुझे कोई गिला नहीं होता, जो मतलब पीसफुल मॉस्क चला रही हैं व्हाट कर, लेकिन एक होते हैं जो इस्लामिस्ट ग्रुप बन जाते हैं, एक उनसे भी ज़्यादा ख़तरनाक अंदर ही अंदर स्लीपिंग सेल बने होते हैं, कई लेयर्स पे काम हो रहा है। अब उनका ये मसला है कि मुस्लिम लीडरशिप में कोई पॉप की तरह तो कोई चीज़ नहीं है कि जिसकी एक ही बात सुनेंगे, वो तो एग्जिस्ट ही नहीं करता। वो तो प्रॉफिट मोहम्मद के बाद आप देख लीजिए, जो उनके चार कैलिफेट थे उनको आपस में उनमें से तीन का तो आपस में ही उन्होंने कत्ल कर दिया था।
राइट।
तो इसका मतलब ये है कि वो किसी की कोई बात सुनता ही नहीं है, वो शुरू दिन से ही है ये रीत चली आ रही है। तो वो मैं आपके सवाल की तरफ कि इनको कोई क्यों नहीं समझाता, जब प्रॉफिट जहाँ से ओरिजिन हुआ, जो सबसे सीक्रेट पर्सनैलिटी है इस्लाम की, वो उनके अपने कंपेनियन और कैलिफेट ख़ास तौर पर जो थे, वो अगर आपस में एक दूसरे से वो खून की जंग हो रही है, तो फिर आज के इमाम या आज के इनकी कौन सुनेगा? वो सब बटे हुए हैं। तरीका डॉक्टर साहब बड़ा इजी था। अमेरिकन ने ठीक है चलिए जी अपने इंटरेस्ट के लिए सोवियत्स के ख़िलाफ़ इस्लामिस्टों को खड़ा किया, ठीक है जी, चले मान लिया इंटरेस्ट के लिए आप कुछ भी कर सकते हैं, अच्छा या बुरा। मेरा ये कहना है कि आप अपने इंटरेस्ट को वाइडर कैनवस में देखें। अब आपके टावर गिरे, उसके बाद टेररिज्म हो रही है, सोशल फैब्रिक ख़राब हो रहा है, तो फिर आपको तो अपने इंटरेस्ट की समझ नहीं आई।
उन, उन उनके कंट्री में भी हाँ जी, इवन आफ्टर 2001 मुझे कम से कम 10-12 तो मस्जिदों की मेरे पास लिस्ट है जहाँ पर टीच किया जाता था कि ये काम आपने करने आया।
जी। जी। एब्सोल्युटली।
हाँ जी, और कनाडा में भी
ऐसा ही है, ऐसा ही है, ऐसा ही।
तो फिर फिर फायदा क्या हुआ इतने लोग मरवाने का?
डॉक्टर साहब बात यह है ना कि अब मैं ये चलिए मैं अपना पाँव वेस्टर्न कंट्री के अमेरिका के इंटरेस्ट में डाला, ठीक है जी, उनको जहादी सूट करते थे, जहादी ले आए, ठीक है, लेकिन वो जहादी अगर उनके अपने मुल्क में वार करते हैं, चलिए जी वो कह दिया उन्होंने कि हमारी इंटेलिजेंस एजेंसियों का नहीं हुआ, आपस में तालमेल नहीं हुआ तो बर्बादी हो गई। भाई उसके बाद जो बैठे हुए हैं एलिमेंट्स, पता है ना, आपकी रिपोर्ट्स बता रही हैं, नेशनल सिक्योरिटी के जो डिफरेंट इदारे हैं उनकी रिपोर्ट्स बताती हैं। होमलैंड सिक्योरिटी तो एक इदारा है डॉक्टर साहब, इसके अलावा अभी तक इंडिपेंडेंट ऐसे इदारे मौजूद हैं जिनका नाम भी आपको मुझे नहीं पता होता, वो अपने काम कर रहे होते हैं।
राइट।
उनका मकसद ये होता है कि ये पब्लिक के सामने आए ना, वो होमलैंड सिक्योरिटी से भी तल्लुक नहीं होता। इतना सारा जाल बिछाने के बावजूद अगर आप उस ब्रीडिंग ग्राउंड को नहीं कंट्रोल कर सकते। मैं एक नेशनल सिक्योरिटी की अमेरिका में कॉन्फ्रेंस थी, उसमें था एज एन एक्सपर्ट, मुझसे पूछा गया क्या है, मैंने कहा आपने काउंटर टेररिज्म का इदारा बनाया हुआ है, ठीक है, काउंटर एक्सट्रीमिज्म का इदारा क्यों नहीं है? वो थ्रेट नहीं है। मैंने कहा वहीं से तो आना है, ठीक है।
असली तो असली तो जहाँ पनपना है, जहाँ पलना है, वो तो बेसिकली ग्राउंड वो है।
मुझे इदारे का नाम याद आ गया, CVE उसका इदारे का नाम था, काउंटर वायलेंट एक्सट्रीमिज्म। मैंने कहा इससे पहले CE बना दो ना, काउंटर एक्सट्रीमिज्म। जब ये वायलेंट होगा तो फिर तुम इसको, इसको काबू करोगे।
ठीक है ना? अब ये अप्रोच है डॉक्टर साहब। मैं ये कहता हूँ कि चलिए मैं सिर्फ अपना पाँव इन वेस्टर्न कंट्रीज़ के जूते में डालूँ। चलिए आपने तय कर लिया कि आपने मुस्लिम्स को यूज़ करके अपने जहाद के काम को इस्तेमाल में लाते हुए सोवियत्स के ख़िलाफ़ या चीनियों के ख़िलाफ़ या कहीं पे कुछ करना है, चलिए ठीक है कर लें। लेकिन जब ये आग आपके अपने घर में है, मौजूद है, बाहर से भी नहीं आ रही, आप इसको काबू नहीं कर रहे, तो फिर क्या आपकी प्लानिंग है? फिर क्यों ट्रिलियंस एंड ट्रिलियंस डॉलर लगा रहे हैं इस पर? तो वो डॉक्टर साहब प्रॉब्लम ये है कि ये मसला कि जो कम्युनिटीज़ के, जो मुस्लिम कम्युनिटीज़ के बड़े बड़े लोग हैं उनकी तो कोई सुनता नहीं है। हर एक की को अपनी अपनी बस डेढ़ ईंट की, जैसे मुस्लिम्स का ये एक्सप्रेशन है, मस्जिद है, डेढ़ ईंट की मस्जिद है की है, हर एक की, हर एक का कहना है पूरी दुनिया मुझे सुनती है। इनफैक्ट वो डेढ़ ईंट से ज़्यादा उनकी कोई पहुंच नहीं है, अपनी अपनी नीश मार्केट है सबकी। जो वेस्टर्न कंट्रीज़ हैं ये तो अपना सोचे ना, आप कनाडा के सामने, आप कनाडा का हाल आपके सामने है, मेरे सामने है, अमेरिका का हाल आपके सामने मेरे सामने है, यूरोप का हाल आपके सामने मेरे सामने है। तो इस सारी सूरत हाल में बड़ी अफसोसनाक ये बात है। वैसे बाय the way doctor साहब, अब वो टेररिज्म का जो स्पेल शुरू हुआ था ना, ये नाइन इलेवन से, खौफनाक टेररिज्म का, बल्कि उससे पहले जब नैरोबी में इनके जहाज़ को उड़ाया था, बहरी जहाज़ को क्लिंटन के ज़माने में, ठीक है, वो वो रिलेटिवली छोटे छोटे वाक़यात थे as compare to nine eleven.
अफ्रीका में अफ्रीका में कई जगह पे हाँ।
Nine eleven के बाद बड़े बड़े वाक़यात हुए। कैलिफेट का बनना बहुत बड़ा वाक़या था। कैलिफेट ने एक मुल्क सा बना लिया था, ठीक है।
बिल्कुल। हाँ।
अब कैलिफेट को उन्होंने ख़त्म कर दिया, कोई पॉलिटिकल विल थी। अब ये सिर्फ ट्रम्प साहब ने ख़त्म नहीं किया, वो तो पेंटागन ने किया, ये तो आखिर में आए हैं बहुत इस खेल में।
नहीं नहीं मेरा ख्याल है पॉलिटिकल नहीं नहीं मेरा ख्याल मेरा ख्याल पॉलिटिकल विल कम थी, सऊदी अरेबिया का प्रेशर ज़्यादा था कि हमें, क्योंकि उनको ऐसे लगता है कि हमारी किंगडम ख़त्म हो जाएगी।
किंगडम वो तो डेफिनेटली
वो जो किंगडम का जब खतरा आ जाता है ना, तब वो हर किस्म की जो है आ, मतलब अच्छाई बुराई को नज़रअंदाज कर देते हैं और कहते हैं इसको करो।
फुल ऑपरेशन फिर।
मैं इसी में ये सवाल पूछना चाहता हूँ, उन्नीस साल हो गए अमेरिका ने हज़ारों अपने सोल्जर्स की जानें गंवा दी अफ़गानिस्तान में।
जी,
मुझे ये बताइए कि ये टेररिज्म को ख़त्म करने गए थे, आज यही उन टेररिस्टों के साथ बैठ के बातचीत कर रहे हैं कि भाई आप संभाल लो अफ़गानिस्तान, हैं, हम हमें यहाँ से जाने दो।
जी डॉक्टर साहब ये भी एक मिथ है, मैं आपको फ्रैंकली बताऊं, जो आज के तालिबान हैं वो उस टेररिज्म में इन्वॉल्व नहीं थे, मोस्ट ऑफ देम। मैं आपको ये बताऊं, ये आज की एक डिफरेंट ब्रीड है। अब 19 साल बाद एक नई वहाँ पे जनरेशन आ चुकी है जो अपने पॉलिटिकल बेनिफिट्स के लिए है।
दूसरा, तालिबान पे भी डॉक्टर साहब बहुत ज़्यादा ट्रस्ट उसामा बिन लादेन भी नहीं किया करते थे, इसीलिए वो पाकिस्तान बैठे हुए थे। उनको पता था कि अफ़गानिस्तान में होऊंगा तो मैं मारा जाऊंगा। वो मारे तो अफगान पाकिस्तान में भी गए, लेकिन अफ़गानिस्तान में होते तो बहुत पहले मारे जा चुके होते। वो कोई बिलीव नहीं करते थे शेख उसामा बिन लादेन इन पे। उनको पता था कि ये ज़्यादातर तो ऑलरेडी अमेरिकन के ही लोग हैं या कतरियों के या सऊदियों के लोग हैं। तो वो भी प्रॉब्लम था मिसअंडरस्टैंडिंग का। फिर जो ये सारे के सारे टेररिस्ट थे जिन्होंने नाइन इलेवन किया, वो तो शेख खालिद और उसामा बिन लादेन के डायरेक्ट डिसेंट, वो उनका तालिबान से बहुत कम लेना देना था। फ्रैंकली मैं आपको बताऊं
नहीं, एल एल अलकायदा तो वही, अलकायदा जो है वो तो उसामा उसामा बिन लादेन के साथ ही मिली हुई है।
सर, वो हाँ, उसामा बिन लादेन तो तालिबान पे को बहुत ट्रस्ट नहीं करते थे, ये मैं आपको बता रहा हूँ, बड़े खुल के बता रहा हूँ, और ये मेरा नहीं कहना, आ चुका हुआ किताबों में। उसामा बिन लादेन और तालिबान पे बहुत कम ट्रस्ट किया करते थे।
लेकिन देखिए, आप आप ये कहते हैं कि तालिबान जो है अब वो नहीं रहे हैं जो थे, लेकिन अल्टीमेटली जब ये पावर में आ जाएंगे, जो इनकी फिलॉसफी है बिहाइंड, वो तो इन्होंने ख़त्म नहीं करनी ना।
जी, देखिए, इनकी फ़िलासफ़ी तो ये है ना कि हम यहाँ पे इस्लामिक शरिया लाएंगे।
राइट।
ये कभी भी फुल पा फुल यानी अब वो इक़्तिदार में नहीं आएंगे, ये मैं आपको बता दूं, ये कभी भी नहीं आएंगे। इनका पीस प्रोसेस जितना मर्जी हो जाए, उससे अमेरिकन्स को, अमेरिकन्स अब कुछ थोड़ा सा वाइजली देख रहे हैं, उनको ये समझ आ गया खेल तमाशा, क्योंकि अमेरिकन्स को बहुत ज़्यादा पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के लोगों ने मिसगाइड भी किया था, और ख़ुद अमेरिकन्स भी, मैं पाकिस्तान पे को ब्लेम नहीं करता, हम जिसको हमारा मुस्लिम एक्सप्रेशन है, माशाल्लाह अमेरिकन खुद भी कमाल के नाइव हैं, अनबिलीवेबल, ठीक है।
हाँ, नेचुरल उनको अपना सोचना चाहिए। राइट।
अब अमेरिकन के कुछ को समझ आया कि भाई बात यह है कि आइसिस जो अलकायदा के लोग थे ना डॉक्टर साहब, वो आइसिस में बदल गए थे, वो वो उनका काफ़ी खात्मा हो चुका हुआ है, अब वो बहुत कम रह गए हैं। तालिबान बहुत जो एक्सट्रीमिस्ट थे ना, बहुत एक्सट्रीमिस्ट थे, वो अलकायदा में चले गए थे। ये बड़ी अजीबो गरीब स्टडीज़ हैं, इसमें बहुत इंपॉर्टेंट तीन चार किताबें हैं, वो पढ़ना बहुत ज़रूरी है। एनी how वो उसमें चले गए। अब जो तालिबान है वो सिर्फ और सिर्फ अपने ट्राइबल वैल्यूज़ जो शरिया के साथ मिला हुआ है, सिर्फ वो बात कर रहे हैं। उनका आप उनको पैसे दें, डॉक्टर साहब कोई भी दे, आप और मैं, हमारे पास पैसे नहीं होते, हमारे पास भी कोई पैसे हो, हम तालिबान के किसी गिरोह को भेजें और उनसे जो चाहे करवाना चाहे करवा लें। मैं आपको ये गारंटी के साथ बात बोल रहा हूँ, उनको कोई मसला नहीं है तालिबान के गिरोहों को, उनका कारोबार चलना चाहिए।
ठीक है? तो अब ये वाला तालिबान है अब वहाँ पे, और ये तालिबान बड़े सालों से कतर में ऑलरेडी बैठे हुए हैं और कतर में अमेरिका की वो नाक के नीचे बैठे हुए हैं। अमेरिका के साथ इनके बिहाइंड the door बड़े लंबे समय से बातचीत चल रही है, ठीक है।
बातचीत चल रही है।
इनके ये मसले हैं कि जो अफ़गानिस्तान के जो ट्राइबल हिस्से हैं, जहाँ जहाँ इनकी बात सुनी जाती है जनाब, वहाँ पे हमारी बात सुनी जाए। इनका शरिया विया तो मसला अफ़गानिस्तान में, पाकिस्तान में 80% लोगों की वैसे ही ख्वाहिश है कि शरिया होना चाहिए, ठीक है।
राइट राइट।
उसमें तालिबान हो ना हो कोई तल्लुक ही नहीं है। <laughs> तो अब तालिबान चूंकि इनका कंट्रोल है उन उन इलाकों में, तो वो ठीक है। तो अमेरिकन को ये है कि भाई अब हमें सेफ एग्जिट दे दो। अब ये, लेकिन मेरा डॉक्टर साहब इस पे यही जोर है कि अमेरिकन हों, हम कैनेडियंस हों, यूरोपियन हों, हमें अपने घरों की हिफाजत खुद करनी है और हम कर सकते हैं अगर हम में पॉलिटिकल will हो, वो नहीं है।
पॉलिटिकल विल जो होती है ना जी, वो लीडर्स के ऊपर डिपेंड होती है। अगर हम कनाडा का इस वक्त हाल देखें तो हमें पता है कि जस्टिन ट्रूडो जो हैं वो बेसिकली बिल्कुल दो कम्युनिटी के साथ जुड़े हुए हैं। उनको नाराज़ करने के लिए वो तैयार ही नहीं है Muslim community and Sikh community को। They are not ready. ये, ये उनकी ये उनका बेसिक एक फ़िलासफ़ी है यहाँ चल रही। दूसरी तरफ अगर हम देखें तो अमेरिका में चाहे प्रेसिडेंट ट्रंप आए जिन्होंने थोड़ा सा कोशिश की कि मैं कंट्रोल करूं, लेकिन उनकी जो वो हैबिट है कि आदमी को छः महीने के बाद बदल दो, नया ले आओ। जो पहला आदमी आके समझता है कि एक्चुअली प्रॉब्लम क्या है, दूसरे आदमी को फिर वो उतना टाइम लग जाता है समझने में। जब तक वो समझने की बात करता है तब वो भी बदल जाता है। आप सीआईए के लोग देख लो कितने बदल गए, एफबीआई के लोग देख लो कितने बदल गए।
जी जी।
तो ये ये जो स्ट्रक्चर है इसका मतलब कि वो कभी भी मजबूत नहीं होगा।
डॉक्टर साहब ने दो तीन बड़ी इंपॉर्टेंट बातें की। डॉक्टर साहब देखिए, अमेरिका में ट्रंप के ज़माने में जो लोग बदले हैं, कुछ कुछ तो खुद चले गए। मैं आपको, आप रिकॉर्ड उठा के देख लीजिए, अगर यहाँ छः महीने में आदमी बदलता है, ओबामा के आठ साल में साढ़े तीन महीने में बदल जाता था, क्योंकि ओबामा साहब को बंदे पसंद नहीं आया करते थे। उस ज़माने में शोर नहीं मचता था। ओबामा के उस दौर के सीआईए के चार डायरेक्टर जो उसके दौर में आए चले गए, इनका तो ओबामा के ट्रंप के चार साल में अभी तक दो हैं। माइक पॉम्पियो थे, वो बदल के बड़ी सीट पे आ गए, यानी वो सीआईए को अब खुद ही वॉच कर रहे हैं। और उनके बाद एक लेडी आई है, बड़ी सोबर लेडी है, इनको उनको भी आए को ढाई साल हो गए। जब ये आए थे माइक पॉम्पियो, जीना उनका नाम है, और जीना कभी फ्रंट पे आती नहीं है फ्रैंकली। तो इनके ज़माने में तो बहुत स्टेडी रहा, अगर हम पेंटागन और सीआईए की बात करें ख़ासतौर पर। ओबामा के ज़माने में तो तीन तीन चार चार महीने बाद ओबामा के साथ बंदों की इतनी लगा करती थी, वो बदल देते थे। खैर, ये एक अमेरिका की पुरानी हिस्ट्री चली आ रही है। आपने ट्रूडो की बात की, वो बड़ी इंपॉर्टेंट है। आपने कहा कि हमारे प्राइम मिनिस्टर जस्टिन ट्रूडो साहब की दो कम्युनिटियों को वो ऑफेंड करना अफोर्ड नहीं करते।
मैं यहाँ पे डॉक्टर साहब अपनी ओपिनियन दूंगा। देखिए, इन ये ट्रूडो साहब दो क्या सारी कम्युनिटियों को ऑफेंड ना करें, हमें कोई इतराज़ नहीं है। और ये दोनों कम्युनिटियों में, सिख कम्युनिटी हो, मुस्लिम कम्युनिटी हो कनाडा की, इनके मेजोरिटी ऑफ द पीपल जो हैं ग्रेट लोग हैं, नाइन टू फाइव रेगुलर लोग हैं। क्यों नाराज़ करें? कोई भी, चाहे हार्पर साहब की गवर्नमेंट थी, किसी को नाराज़ नहीं करना चाहिए, हम इसमें बिलीव करते हैं। सिर्फ हमारा ये कहना है या मेरा ये कहना है कि जो एक्सट्रीमिस्ट एलिमेंट्स हैं, एक्सट्रीमिस्ट जो एलिमेंट्स हैं, वो दो कम्युनिटियों में नहीं, जितनी कम्युनिटियों में भी हैं, आप उनको कॉल अ स्पेड अ स्पेड कहें, ठीक है। उन एक्सट्रीमिस्ट एलिमेंट्स को, चाहे वो सिख कम्युनिटी के हों, और वो हार्डली को पॉइंट वन परसेंट होंगे, उनको सिख कम्युनिटी भी पसंद नहीं करती, क्योंकि वो भी अपना नाम बुरा नहीं होना चाहते, ठीक है। उनको बात कम्युनिटी के आम लोगों को बात समझ नहीं आ रही होती, चाहे दुनिया की कोई भी कम्युनिटी हो। इसी तरह जो मुसलमान रह रहे हैं उनका कोई लेना देना नहीं है, जो आम आम जनता है। लेकिन जो एक्सट्रीमिस्ट एलिमेंट्स हैं, आप मुसलमानों को प्रोटेक्ट करें, सिखों को प्रोटेक्ट करें, आपके शहरी हैं, ठीक है, आपको प्रोटेक्ट करना चाहिए। लेकिन जो एक्सट्रीमिस्ट एलिमेंट्स हैं उन पर तो कंट्रोल करें, चूंकि वो खुद थ्रेट हैं उन कम्युनिटीज़ के लिए।
Not for the community but for the whole country.
Of course, of course, country तो है ही है ना, कंट्री तो फॉर है ही है।
Country के लिए, हाँ, जो कंट्री और जो आगे वाला आने वाला टाइम है, जो वो एटमॉस्फेयर क्रिएट कर रहे हैं, जो वो टीच कर रहे हैं न्यू जनरेशन्स को, वो बड़ा ख़तरनाक है।
अब वो वो ख़तरनाक है और वो कंट्री के लिए तो है ही है, इन बेचारी कम्युनिटीज़ के लिए भी ख़तरनाक है ठीक है।
नेचुरली।
आप उन उन एक्सट्रीमिस्ट एलिमेंट्स को खुला हाथ देते हैं ये कह के कि ये शायद कम्युनिटी है, वो कम्युनिटी नहीं है, वो खुद कम्युनिटी में का प्रॉब्लम है। तो आप उनको कंट्रोल करें, चूंकि वो कम्युनिटी का भी प्रॉब्लम है, आपकी कंट्री का भी प्रॉब्लम है और दुनिया का भी प्रॉब्लम है वो।
पर ताहिर साहब, यहाँ पर जो भी पॉलिटिशियन आ रहा है, चाहे वो कंजर्वेटिव पार्टी का हो, हाँ जी, एनडीपी तो चलो बिल्कुल ही एक साइड पे आप छोड़ दो, वो तो और भी जो है बहुत, हाँ वो तो <laughs> बिल्कुल।
जी, उनको बात बिल्कुल समझ नहीं आती, ये ये साफ कहते हैं।
जो दूसरे सो कॉल्ड, हाँ जी, अपने आप को कहते हैं कि नहीं हम ज़रा सोच वाले हैं, जैसे कनाडा के कंजर्वेटिव पार्टी, वो भी कोशिश कर रहे हैं पिछले मेरे ख्याल दस बारह साल से कि इन कम्युनिटियों को हम प्लीज़ करें और आंखें बंद कर लें जहाँ जो कुछ हो रहा होने दें।
देखिए, हार्पर साहब की गवर्नमेंट के बाद कंजर्वेटिव लीडरशिप को ये ख़तरा हुआ कि शायद हमने इस वजह से ये गवर्नमेंट गंवाई थी कि हार्पर साहब सख्त थे, ख़ासतौर पर टेररिज्म के इश्यूज़ पर। तो उन्होंने कहा कि अब हम चेंज होंगे। हार्पर साहब के बाद हमने दो लीडर्स अभी तक देखे हैं during the past I would say five पाँच साल में वो हमने दो लीडर देखे हैं।
पाँच साल, पाँच साल।
एक तो एंड्रू शेर थे, वो भी हार्पर साहब के आशीर्वाद से बने, और दूसरे एरन ओटूल अब रिसेंटली बने हैं।
या।
ये दोनों कंजर्वेटिव पार्टी के जो लीडर हैं, ये जिनकी आशीर्वाद से बने उनकी पॉलिसियों से बिल्कुल मुख्तलिफ हैं। हाँ। इनके सर पे अभी भी हाथ हार्पर साहब का ही है, लेकिन पॉलिसियां इनकी बिल्कुल डिफरेंट हैं, चूंकि ये इक़्तिदार में आना चाहते हैं। इनका ये ख्याल है कि हम अपीजमेंट की पॉलिटिक्स करें।
एंड्रू शेयर ने अपने ही गुरु यानी हार्पर साहब की पॉलिसियों से बदल के काम किया। हार्पर साहब को शायद बताया होगा कि सर हम आप ही के छत्र छाया में हैं, मगर हम इलेक्शन जीतना चाहते हैं। लेकिन आपने और मैंने डॉक्टर साहब देखा कि वो इलेक्शन नहीं जीत सके।
नहीं नहीं।
ठीक है? अब एरन ओटूल एक नए जज्बे के साथ आए हैं, एक नया वलवला नज़र आता है। बातें अब ये बड़ी मिक्स में जैसे कहते हैं ना मिक्स मैसेजेस इनके आ रहे हैं कि कनाडा फर्स्ट होगा, कनाडा की बात होगी, बड़ी अच्छी बात है। वो जैसे सदर ट्रंप से उधार ले रहे हैं ना जज्बा। दूस, दूसरी तरफ ये एंड्रू शेयर की जो पॉलिसियाँ हैं उनको आगे लेके चल रहे हैं। आपके सामने ये प्राइम मिनिस्टर जस्टिन ट्रूडो के कितने खौफनाक स्कैंडल्स हैं। चलिए ये तो छोड़ दीजिए नेशनल सिक्योरिटी के इशू, ये तो कोई स्कैंडल अभी तक बना ही नहीं है। बाकी जो खौफनाक उनके स्कैंडल है।
तीन चार स्कैंडल आ चुके हुए हैं। ताहिर साहब, जब आपने बात की ना कि इन्होंने मतलब ट्रंप साहब से जो है उनके नारे लिए हैं, आज पेंडेमिक में सारी दुनिया सिर्फ पहले अपनी ही कंट्री की बात कर रही है।
जी।
वो कहता है कि कनाडा कनाडा, हाँ जी, even India, even Europe, they have started talking in the same language.
राइट, right, Right,
क्यों कि जब इस किस्म के पेंडेमिक आते हैं, जब हम देखते हैं कि नाइन इलेवन जैसे इंसिडेंट्स हो चुके हुए हैं पास्ट में, और अब ये इतना बड़ा इंसिडेंट हो रहा है दुनिया में, तो फिर लोग थोड़ा सा ना एक तो घबरा भी जाते हैं, और एक शायद उनको ये भी समझ नहीं आती कि हम अल्टीमेटली किस तरफ जाएं। उसमें पॉलिटिशियंस भी जो हैं वो भी इन्वॉल्व हैं। तो आप, आप, आप ये तो हो गई बात, हाँ, टाइम बड़ा ज़ालिम होता है।
जी।
ये बताइए कि बुश ने जब इराक पर अटैक किया, वो गलती की या ठीक किया?
जी। बिल्कुल गलत काम किया, बेवकूफ़ी की, ठीक है, इसमें कोई शक वाली बात नहीं। मैं उस वक्त हमें मुझे याद है कनाडा के प्राइम मिनिस्टर क्रिश्चियन होते थे लिबरल पार्टी से, उन्होंने अफ़गानिस्तान में जब इन्होंने अटैक किया तो साथ दिया। उसके कुछ अर्सा बाद इन्होंने इराक पे किया तो उन्होंने साथ नहीं दिया।
या अगले साल, हाँ,
उन्होंने कहा, जो कि क्रिश्चियन वगैरह बड़े सीजन लोग थे, उन्होंने कहा कि भाई ये ये बिल्कुल बोगस प्रोजेक्ट है, और वक्त ने साबित भी किया। चूँकि इराक पे अटैक का अमेरिका को सबसे बड़ा नुकसान ये हुआ कि अमेरिका का जो अमेरिका के मुताबिक सबसे बड़ा दुश्मन है ईरान, उसको फ़ायदा हुआ। चूँकि सबसे बड़े ज़ालिम ईरानी दुश्मन सद्दाम हुसैन का मुकम्मल सफाया कर दिया, और जिस बेस पे किया वेपन्स ऑफ मास डिस्ट्रक्शन, वो कहानी भी सारी की सारी सामने आ गई कि वो भी अहमकाना बात थी।
राइट
अच्छा, फिर दुनिया में कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज आई, नाइन इलेवन से कितनी कॉन्स्पिरेसी थ्योरी जुड़ी हुई हैं, उस पर भी शायद आखिर में बात करनी चाहिए। अब दुनिया में कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज आई कि भाई ये अमेरिका का हमला इराक पे मिडल ईस्ट के तेल पे कब्जे का था। भाई मिडल ईस्ट पे तेल का तेल पर तो अमेरिका का ऑलरेडी होल्ड था, चूँकि और मिडल ईस्ट ने तेल बेचना किसको था?
राइट।
सबसे बड़ा बायर उस ज़माने में अमेरिका ही तो था।
अमेरिका ही
ठीक है, जिसके पास प्रोडक्ट होती है उसके पास सबसे अच्छा बायर कौन होता है? यही होती है ना सवाल।
या
अमेरिका से बड़ा अच्छा बायर तो था ही कोई नहीं।
वर्ल्ड का सिक्सटी परसेंट ऑयल प्रोडक्शन अमेरिका में आती थी।
ठीक है, अब ठीक है कि अब अमेरिका हंड्रेड परसेंट इंडिपेंडेंट है, उसको नहीं
Not independent, America has become the exporter.
Exporter, ठीक है।
हाँ जी,
लेकिन इसके बावजूद अमेरिका अभी भी सऊदी अरब से इनसे ऑयल लेता है, इसलिए लेता है कि उनको अच्छी कीमत पे मिलता है। ये तो ट्रेड है। अब ये ट्रेड में ये बुलशिट किस्म की ये कॉन्स्पिरेसी थ्योरी है जी, वो तो अमेरिका ने लूज ही लूज किया जाके। ये ये बात पेंटागन ने भी महसूस की। इस प्रेसिडेंट ट्रंप जो काफ़ी बोंगियाँ मारते हैं, मगर उनको इस बात का एहसास था, शुरू दिन से वो ये कह रहे थे। और मैं ये समझता हूँ उनको क्रेडिट जाता है कि धीरे धीरे उन्होंने ये सारे का सारा सिलसिला बंद किया इराक वराक। उन्होंने कहा भाई ये क्या हो रहा है, अब अफगानिस्तान से भी वो लाना चाह रहे हैं। अब मैं इसके ख़िलाफ़ नहीं हूँ। पहले जब ये शुरू हुआ था इनका पीस टॉक तालिबान के साथ, तो मुझे ये बात खटकी थी। फिर जब मैं ज़्यादा डेप्थ में गया, जब मैंने उसको फॉलो किया, तो ये अंदाज़ा हुआ कि वाकई ये तो कुछ नहीं कर सकते वहाँ पे बैठ के ना, तो उनको धीरे धीरे निकलना ही चाहिए वहाँ से। और बाकी उस रीजन में देखिए ये बैठे हुए हैं। अमेरिका का एक स्टेट आपको पता है चाइना के साथ लगती है, ठीक है, तो क्या उनको इशू है कि अपने त्यारे इधर बिठाएं, लोग भी मरवाएं और सारा वो उधर बैठ जाएंगे उनके त्यारे, उनकी अपनी स्टेट है वो।
या या एंड में आपको लगता है नाइन इलेवन जैसे किस्से हो सकते हैं दुनिया में?
डॉक्टर साहब नाइन इलेवन के बाद उससे बड़े वाक़यात हुए, आईसिस का वाक़या, ठीक है ना।
नहीं, वो तो ठीक है, हाँ
देखिए, और उसके लेवल पे छोटे छोटे वाक़यात हुए, लेकिन इस लेवल का जो वाक़या है वो शायद मुश्किल अब हो गया है, क्योंकि जो बड़े एक्सट्रीमिस्ट इस्लामिस्ट ग्रोह थे अलकायदा जैसे, वो तबाह हो गए, अलकायदा तबाह हुए, आईसिस की ख्वाहिश थी हम बड़ा वाक़या करें, वो बर्बाद हुए, उसामा बिन लादेन अपना मारा जाना। तो अब इस तरह का किस्सा आने के लिए एक बहुत बड़ा ग्रुप दोबारा बने, अलकायदा जैसी तंजीम दोबारा बने, उसमें डॉक्टर साहब समय लगेगा। अब एटलीस्ट वेस्ट को ये समझ तो आ गई है कि ये हम नहीं बनने देंगे, लेकिन मेरा ये डॉक्टर साहब कहना है कि ये जो हमारा सोशल फैब्रिक ख़राब हो रहा है ना वेस्टर्न वर्ल्ड का, हम ये समझते हैं कि टेररिज्म का वाक़या ही हो तो ये कोई बहुत बड़ा वाक़या होता है।
बिल्कुल।
ये जो जहर धीरे धीरे फैल रहा है ना सोसाइटी में खामोशी के साथ, ये उससे बड़ा खौफनाक है वाक़या।
वेस्टर्न वर्ल्ड या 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 बिल्कुल आपकी बात जो है ये तो मैं पिछले कई सालों से महसूस करता हूँ कि ये जो क्रिएट हो रहा है ना, ये सबसे बड़ा, ये पहले बीज था, अब ये पौधा बन चुका हुआ है, हाँ जी, साल दो साल का, और अब ये वेट कर रहे हैं कि कब बड़ा हो और कब हम उसमें से फ्रूट्स निकालें। That's what all they are doing. हमने देखा ही है कनाडा में अठारह आदमी नहीं पकड़े गए थे।
डॉक्टर साहब, डॉक्टर साहब वो मैं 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 उससे आगे की एक बात असल में कर रहा हूँ, वो छोटी बातें हैं। आपके पूरे मुआशरों में, वेस्टर्न सोसाइटीज़ में लेजिटिमेट एक्सट्रीमिस्ट तब्दीलियाँ आ रही हैं। मैं मैं इलिजिटिमेट की बात नहीं कर रहा, मैं स्लीपर सेल्स की बात नहीं कर रहा।
आपकी इन सोसाइटीज़ में जब प्राइम मिनिस्टर कहते हैं कि हमारा प्राइम मिनिस्टर ट्रूडो कहते हैं कि हमारा अब कोई वेस्टर्न कल्चर नहीं है, चू चू का मुरब्बा है, तो फिर जो लोग यहाँ पे आते हैं जो ओपन दुनिया देखना चाहते हैं वो कहते हैं अच्छा फिर आपके यहाँ भी वही blasphemy law, Islamophobia law, शरिया लॉ और ये खालिस्तानी लॉज आ रहे हैं, इसके साथ साथ एक्सट्रीमिस्ट क्रिश्चियंस भी रोल रोला रप्पा डाल रहे हैं।
शरिया लॉ,
तो अगर ये सब कुछ यहाँ पे भी होना है तो मैं इसकी डॉक्टर साहब बात कर रहा हूँ, ये जो सोशल फैब्रिक लेजिटिमेट तरीके से ख़राब हो रहा है, ये उससे बड़ा ख़तरा है।
ये हमारे जितने भी दर्शक हैं, ये एक सोचने का इशू है, आप इस पर ज़रूर गौर करिए। जो ताहिर साहब ने आखिरी लाइन कही, दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, कि जो सोशल फैब्रिक है दुनिया में, ये इन्होंने तो खैर कनाडा और अमेरिका की बात की, यूरोप की, मैं कहता हूँ दुनिया में ये जो है ये ख़राब हो रहा है। ये बहुत कम कंट्रीज़ हैं जिन्होंने ये कंट्रोल किया हुआ है जी। जैसे हम जानते हैं जापान है, चाइना है, रशिया है, बहुत कम ऐसे कंट्रीज़ हैं। इधर छोटे छोटे कंट्री हैं जो हमने अभी पहले यूरोप में मेंशन किए, पोलैंड हुआ, चेकोस्लोवाकिया हुआ, बहुत कम कंट्रीज़ हैं जो कि कोशिश कर रहे हैं कि हम ऐसे सोशल फैब्रिक को ख़राब ना होने दें। इसी उम्मीद के साथ नेक्स्ट वीक तक good bye.
Subscribe TAG TV YouTube channel and press the notification button.